आपना एक किलो देशी वाल छवीशल पछी उकरमा एकदम सरस्रीते बफाई गया छे वालने बाफता पहला महराजे छथी आठ कललाक माटे पलाडवा माटे मुक्या हता अने वालने बाफती वक्ते खास ए ध्यांद राखवानू के वाल पलाडवा माटे जे पाणी वाप्रिव होई ए पाणी कहडी नाखवानू अने वालने चोखा पाणी मा बाफवानू वालने बाफ्या पछी आपनेमा बे चमची मीठू अने एक चमची हड़दर उमेरीशू अने एने अड़्दो कल्लाक माटे ढांकी ने मुकी राखीशू अड़्दो कल्लाक पछी वालने आपने आरीते काणावाडा वासन मां कहडी लईशू अनि हडदर ने मीठाना पानी ने पंपने कढडी नाखवनौ रसफा माते आपने नव पाणी उमेरीशू हवए अपने वालनो वघहर करीशू वालना वघहर माते आपने थोडु हजमो लिधो छे हवए अपने 200 में खांड उमेरीशू आने महाराजे 100 ग्राम धना जीरानों पाउडर उमेरो छे एमा 10 ग्राम जिटली खड़्दर नाख ली 100 ग्राम जिटलू आपने अवे एमा मर्चू नाखे शू अवे आपने इमा थोड़ू प्मीठू नाखे शू हुई अपने जे वस्टू इबीजे वघर माटे अजय बद्जी ने मिक्स परिदे मित्रो वाल नाखे माते आपने जे मसालो तैयार करें जे तैयार छे आँ अमली नू पाणी जे ऐ 100 ग्रामा आमली नू छे आपने थोडूक आमा थी वालमा नाखीशू और थोडूक डालमा नाखीशू और आ पाणी छे यह आपने रसो बनाईशू यहाँ वगार माइटे महराज लगबग 500-700 ग्राम यहतू तेल गरम थाई जाए यहाँ यहाँ पेलो मसालो बनावेशू यह नाखो और तरत जारी पाणी नाखो 100 ग्राम पान पान पाणी पची थोडू आमली नाखो अवे आपने जे मसालो बनावेशू यहनू पाणी तयार शे यहने बराबर मिक्स करी देऊ कि यह थी मसाला नों कोई पन गठो ना रही जाए अवे एक दम बद्दू एक रस थाई जाए अवे आपने लगबग 60 लीटर जीटलू पाणी रसो बनावा माटे उमेरी शू अने आपने जे वाल बाफ्या चे ए पन आपने अवे उमेरी देईशू अवे आपने वालने हडवा हते दी मिक्स करी लाईशू अने लगबग 5-7 मिनीट सुदी उकडवा देईशू दूओ मित्रो आर रसो एकदम मस तैयार छे अवी तरी जयरे उप्परावा माणे ने त्यारे वालने तैयार समझवा अने पच्छी गेस बंद करी दे एकदम सरस मजाना देशी वाल तैयार छे आमाजे रसो छे आपने थोड़ो मीडियम राखवा नो बव जो रसो राखशो तमे तो ये वधारे पाणी पाणी थाई असे जो तमने अमारी या रेसिपी गमी होए तो आ वीडियो ने लाइक करो आ वीडियो ने वधूमा वधूलो को साथे शेयर करो और आवीज नमी नमी रेसिपी सिखवा माटे अमारी चैनल कुकिंग कुमा ने सब्सक्राइब करवानू बुलता नहीं थेंक्यू